यार पढ़ाई में मन नहीं लग रहा जब भी पढ़ने बेड़ता हूं नीद आने लगती है ऐसे फिल होता है जैसे मैं पढ़ाई के बंदन में बंद के अपनी जवानी बेंकार कर रहा हूं मोबाईल चलाने का मन करता है चेटिंग करने का मन करता है दोस्तों के साथ गप्पे लगाने का मन करता है अरपल यही सोचने बढ़ाई किसने बनाई यही सोचताओं कि टोप करने वाल स्टूडेंट कैसे बढ़ते होंगे वो कैसे लाते हैं इतने माक्स उनकी मेमोरी इतनी त बनाते हैं ऐसा क्या होता है जो एक्टोपर को तुमसे अलग मनाता है ऐसा क्या है जो किसी और के पास है लेकिन तुमारे पास नहीं है ऐसा कौन सा काम है जो एक्टोपर कर सकता है लेकिन तुम नहीं कर सकते कब से पहला तो यह कि तुम में और एक्टोपर में वायलोजिकली क कोई अंतर नहीं होता है तुम्हारे सारी अंग भी उसी तरी से काम करते हैं जैसे उनके करते हैं तुम्हारी आखे भी पांच को बाच और नो को नो पड़ती है तुम भी सोते हो एक टोपर भी सोता है तुम भी मोबाइल यूज करते हो टोपर भी मोबाइल यूज करता है उस एक्टोपर को पता कि कौन सा काम कब और कितने टाइम में करना है जैसे अगर मुझे बता कि मोबाइल यूज करने से में अपने काम में डिश्टर्ब हो जाओंगा तो फिर मैं उस काम जरूरी काम को पहले खतम करूगा और मोबाइल बात में यूज करूगा कहीं कोई आज नहीं लग रही है तुमारे सपने सबसे पहले है दूसरा क्या है जो एक टोपर को तुमसे अलग करता है तुमारा मकसद शिर्फ पढ़ना होता है जबकि रटना होता है माक्स लाना होता है जबकि एक टोपर का मकसद शिरफ पढ़ना कभी नहीं होता उसका मकसद कुछ और होता है पढ़ाई तो शिरफ एक मात्विम होता है जो उनको उनकी मंजिल ते पहुँचाने के लाइक बनाता है इसलिए उनको पढ़ते टाइम मीन नहीं आती क्योंकि उनको पता होता है कि वह सिरफ पढ़ने के लिए नहीं पढ़ रहे बलकि कोई बड़ा काम करने के लिए अपना नाम करने के लिए पढ़ रहे हैं और यही बात उनको ताकत देती है, तोपर कभी रटते नहीं है, वोय कॉंसेप्ट को समझते हैं, उनको प्रेक्टियल में वे अपलाई करते हैं, इसलिए वे टोपी को कभी नहीं भूलते हैं, तोगी रटावा ग्यान तो अगली क्लास में जाते ही गायब हो जाएगा, लेकिन शीकावा कॉंसेप्ट जिंदगे में कई बार काम आता है, और याद रखना, हर वह राज जिसकी नींद तुमने बढ़ाई के लिए कुर्बान करती है, वो अपना गर्ज जरूर चुकाएगी, थोड़ा धैरिये रखो, अपनी मिनत पे विश्वास रखो, तुमको सब पलता हो से मिलेगी!